हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे cheese Crispy. तो चलिए बनाते हैं cheese Crispy. तो यहाँ पे मैंने आधा कप मैदा, दो चीज़ क्यूब, वन टीस्पून बारीक कटा हुआ लहसुन, आधा टीस्पून ओरेगानो और चिली फ्लेक्स, आधा टीस्पून काली मिर्च पाउडर, काली मिर्च पाउडर, ओरेगानो, चिली फ्लेक्स और लहसुन आप आपके हिसाब से ले सकते हो, और ये नमक। यहाँ पे मैंने ये दोनों चीज़ क्यूब ग्रेट करके लिए हैं। तो इसमें ये चिली फ्लेक्स और ओरेगानो, काली मिर्च पाउडर, लहसुन और नमक। नमक थोड़ा कम ही डालेंगे क्योंकि चीज़ क्यूब में भी नमक होता है। और ये मैदा भी यहाँ डाल देंगे। अभी इसको आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है। अभी इसमें आपको थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के ये इसका आटा गूंद लेना है। तो इस तरह से थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए आटा गूंद लेंगे। तो यहाँ पे मैंने ये आटा गूंद लिया है। मुझे यहाँ पे ये आटा गूंदने के लिए ये वन फोर्थ कप जो है वो आधा ही कप पानी लगा है। ये देखिए इतना ही पानी मुझे यहाँ पे लगा है। अभी जितना आटा, आटा गूंदा है उसमें से आधा आटा लेंगे, इस तरह से गोल बनाएंगे और इसको बेल लेंगे। आपको इसको मैदा लगाना है थोड़ा सा और इसको बहुत पतला एकदम पापड़ के जैसे बेल लेना है। देखिए इस तरह से। तो देखिए मैंने यहाँ पे ये पापड़ के जैसे एकदम पतला बेल लिया है। अभी इसको कट कर लेंगे इस तरह से। मैं थोड़ा इसको ऐसे लंबा लंबा शेप देके काट लूँगी, आपको चाहे वो आप शेप दे सकते हो। तो यहाँ पे मैंने ऐसे इसको लंबे लंबे शेप में काट लिया है। इस साइड में का निकाल लेंगे और अभी इसको एक एक करके निकाल के तेल में फ्राई कर लेंगे। अभी इसको एक एक करके प्लेट में निकाल लेंगे। मैं आपको दिखाती हूँ कि कितना पतला है ये, बिल्कुल पापड़ के जैसे आपको ये बेलना है। अभी ये सारे निकाल के इसको हम लोग फ्राई कर लेंगे। अभी तेल गर्म होने के बाद इसको हम लोग ऐसे तेल में डाल देंगे। तेल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है और गैस के फ्लेम को लो मीडियम पे रखते हुए आपको इसको भी फ्राई कर लेना है। इसको फ्राई करने में आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। ये बच्चों को टिफ़िन में स्नैक्स या फिर दोपहर में खाने के लिए एक बहुत ही अच्छी रेसिपी है और इसमें चीज़ होने के कारण बच्चों को ये बहुत पसंद आती है। और हर हल्का सा गोल्डन कलर आने तक आपको इसको फ्राई कर लेना है।
ये देखिए यहाँ पे ये हो गया है। तो इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो यहाँ पे मैंने ये टिश्यू पेपर पे निकाल लिए है। तो देखिए ज़्यादा ऑयल भी नहीं आया है।
इसी तरह सारे cheese Crispy बना लेंगे। तो यहाँ पे मैंने ये सारे cheese Crispy बना लिए हैं। ये देखिए कितने अच्छे से बने हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी रेसिपी को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.